व्हाट्सअप गाइस, तो आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं Shikimori is not just a cutie anime series के एपिसोड वन को। सो एपिसोड वन के स्टार्ट होते ही हम देखते हैं एक औरत को जो कह रही होती है, यू तुम्हें देर नहीं हो रही क्या? और फिर हम देखते हैं सीरीज़ के मेन कैरेक्टर को जिसका नाम है यू इजुमी, और वो कहता है मैं आ रहा हूँ। और वो सीढ़ी से नीचे उतरता है, घर के फ्रंट डोर की तरफ जाने लगता है और तभी उसे कुछ याद आता है और वो पीछे मुड़ता है। और नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं यू अपने बिखरे हुए बाल सही करने लगता है और तभी उसकी मॉम कहती हैं कि पीछे के साइड से तुम्हारे कुछ बाल चिपके हुए हैं, और फिर वो उसके बाल सही करती है जिस पे यू बोलता है थैंक्स मॉम। उसके बाद हम देखते हैं यू को जो कि घर के बाहर निकलने वाला है और अपने शूज़ पहन रहा होता है। तभी उसके डैड कहते हैं कि आज तुम काफ़ी जल्दी जा रहे हो, जिस पे यू कहता है कि आज मेरा पहला दिन है और मैं लेट नहीं होना चाहता और मैं उसे वेट भी नहीं करा सकता। जिस पे उसके डैड बोलते हैं शिकिमोरी को हमारी तरफ से हेलो करना। और फिर उसकी मॉम कहती हैं बाहर जाते वक्त पत्थरों से, क्रो से, व्हीकल्स का और शिंगल से ज़रा बच के रहना। और फिर you I will see you कह के बाहर निकल जाता है और घर से निकल के चार सेकंड चलता ही है कि तभी एक पत्थर से टकरा कर नीचे गिर जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि वो सड़क पे चल सकता है, बट उसको साइड में रखें तो शायद आज फिर से तुम्हारी मॉर्निंग थोड़ी रफ हुई है, तुम ठीक तो हो ना? जिस पे इजुमी कहता है कि हाँ, अब तो मुझे आदत पड़ गई है। नेक्स्ट शॉट में हम देखते हैं यू कहता है मेरी गर्लफ्रेंड सुपर क्यूट है, बट कभी-कभी वो ज़रा भी क्यूट नहीं होती है। और ये बात शिकिमोरी सुन लेती है और बहुत ही क्यूट वे में पाउट करती है और कहती है I am not cute, that's so mean. जिस पे यू कहता है सॉरी सॉरी, मैं ये ज़ोर से नहीं कहना चाहता था। जिस पे शिकिमोरी कहती है कि अब तो और भी बुरा लग रहा है उसे। जिस पे यू कहता है कि मेरा वो मतलब नहीं था। और तभी हम देखते हैं कि एक ट्रक बहुत ही ज़ोर से उन दोनों की तरफ आ रहा होता है और तभी शिकिमोरी यू का हाथ पकड़ के उसको दीवार पे चिपकाती है और बचा लेती है और कहती है बाल बाल बचे। जिस पे यू कहता है सॉरी, ये सब मेरे साथ हमेशा होता रहता है, तुम्हें चोट तो नहीं लगी? जिस पे शिकिमोरी उसको पकड़ती है और उठाकर बोलती है कि तुम्हें माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है और सच में तुम्हें मेरी फ़िक्र करने की भी ज़रूरत नहीं है। और तभी यू कहता है कि कभी-कभी मेरी गर्लफ्रेंड इनक्रेडिबली कूल होती है। और यहीं पे हमें एपिसोड का इंट्रो दिखाया जाता है। उसके बाद वो दोनों अपने स्कूल की तरफ जाने लगती हैं और साकुरा ट्री को देखकर कहती हैं they are in full bloom. जिस पे शिकिमोरी कहती है कि वो कितने खूबसूरत दिख रहे हैं ना। जिस पे यू कहता है कि हाँ। उसके बाद शिकिमोरी कहती है कि लास्ट ईयर एंट्रेंस सेरेमोनी पे भी ये बहुत ही खूबसूरत दिख रहे थे। जिस पे यू कहता है कि मैं उस दिन काफ़ी ज़्यादा नर्वस था। और तभी शिकिमोरी यू का मज़ा लेते हुए कहती है कि मुझे याद है इजुमी-सान। जिस पे यू कहता है तुम्हें उसे भूल जाना चाहिए। और फिर हम देखते हैं कि वो दोनों स्कूल में पहुंच गए हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि सब लोग बोर्ड पे अपना नाम चेक कर रहे हैं कि वो कौन-कौन सी क्लास में है। और तभी हम देखते हैं शिकिमोरी को यू से कहते हुए क्या तुम नर्वस हो? जिस पे इजुमी कहता है कि हाँ, क्योंकि अभी हमें पता चलने वाला है कि हम कौन से क्लास में होने वाले हैं। और तभी वो गॉड से प्रे करने लगता है कि प्लीज़ इस साल भी मुझे शिकिमोरी के क्लास में ही रखना।
और तभी शिकिमोरी बहुत ही क्यूट वे में ब्लश करती है और कहती है तुम्हें इतना हार्ड प्रे करने की ज़रूरत नहीं है। जिस पे यू कहता है मुझे सेम तुम्हारी ही क्लास में रहना है। जिस पे शिकिमोरी कहती है कि चिंता मत करो, अगर हम दूर भी हुए, हम दूसरे क्लास में भी हुए, तो मैं तुमसे मिलने आया करूँगी। जिस पे यू कहता है आई लव हर। उसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों अपना नेम चेक करते हैं कि वो किस क्लास में गए हैं और तभी क्लास 4 की लिस्ट में उसका नाम मिल जाता है। और तभी यू शिकिमोरी का नाम चेक करता है और फिर से तुम्हारे साथ पढ़ने के लिए एक्साइटेड हूँ। जिस पे यू कहता है कि हाँ मैं भी, let's make it a good one. और तभी हम देखते हैं शिकिमोरी की एक दोस्त को जिसका नाम था नेको, और वो दौड़ते हुए आती है और शिकिमोरी को जंप करके हक कर लेती है और कहती है कि इस साल भी हम एक साथ हैं और हाचिमित्सु भी हमारे साथ है। और तभी हमें शिकिमोरी की दूसरी फ्रेंड हाचिमित्सु को भी दिखाया जाता है और तभी वो लोग सेल्फी लेते हैं। तभी दूसरी तरफ इजुमी का दोस्त आता है जिसका नाम था इनुजुका, और वो इजुमी के कंधे पे हाथ रख के कहता है कि इस बार हम लोग भी साथ में हैं। जिस पे यू कहता है कि तुम भी क्लास 4 में हो, तब तो बहुत ही अच्छा है। और तभी इनुजुका कहता है शिकिमोरी भी हमारे साथ है क्या? जिस पे यू कहता है कि हाँ। और तभी यू शिकिमोरी से कहता है कि मैं तुमसे बाद में मिलता हूँ, ओके? जिस पे शिकिमोरी कहती है कि ठीक है। और तभी यू मन में बड़बड़ाता है कि मैं बहुत खुश हूँ कि हम दोनों एक साथ में हैं। और तभी वो सोचता है कि मैं कुछ ज़्यादा ही नर्वस हो रहा था। और तभी उसे कुछ याद आता है और वो पीछे मुड़कर और वो शिकिमोरी के सिर पे पैट करते हुए डस्टर की धूल हटा रहा होता है और वो सीन काफ़ी क्यूट लग रहा था। और तभी यू कहता है कि सॉरी, ये सब मेरे साथ हमेशा होता रहता है। और तभी शिकिमोरी शर्मा के गेट के पास चली जाती है और कहती है कि वो रेस्ट रूम जा रही है। और तभी हम देखते हैं कि इजुमी के 3 दोस्त आते हैं, जिसमें से एक कहता है कि तुम्हें देखो फिर से शो ऑफ करने लगे, मैं तुमसे काफ़ी जेलस हूँ। जिसके बाद उसका दूसरा दोस्त कहता है नेचुरली अनलकी होना काफ़ी बुरा होता है। और तभी उसका तीसरा दोस्त कहता है एनीवे वो डस्टर आया कहाँ से? और तभी उनका एक दोस्त कहता है बी केयरफुल, अपनी उस क्यूट सी गर्लफ्रेंड के लिए ज़्यादा परेशानी मत खड़ी करना। जिस पे दूसरा दोस्त कहता है कि हाँ, नहीं तो वो भी तुम्हारे मिसफॉर्च्यून में टैंगल हो जाएगी। उसके बाद हम देखते हैं कि शिकिमोरी रेस्ट रूम से वापस आ रही होती है और जैसे ही वो गेट के पास पहुंचती है तभी वो सुनती है कि उनमें से एक लड़का बोलता है शिकिमोरी आखिर इजुमी के साथ क्यों है। जिस पे दूसरा दोस्त बोलता है कि हाँ ये तो इतना डल है और वैसे हम भी हैं, लेकिन फिर भी मैं तुमसे काफ़ी जेलस हूँ और सच में आखिर एक लड़के को क्या करना चाहिए जो कि उसे ऐसे क्यूट सी गर्लफ्रेंड मिले। और ये सब सुन के शिकिमोरी को बुरा लगता है। और हम देखते हैं कि यू कुछ नहीं बोल रहा होता है। तभी शिकिमोरी क्लासरूम का डोर ओपन करके आती है और उससे कहती है इजुमी सान I am back. जिस पे इजुमी कहता है तुम ठीक हो? जिस पे शिकिमोरी कहती है हाँ। इजुमी सान क्या तुम थोड़ी देर के लिए मेरे साथ लाइब्रेरी चलोगे? जिस पे इजुमी कहता है कि हाँ। और तभी वहाँ खड़े तीनों दोस्त में से एक कहता है अच्छा हुआ उसने हमें सुना नहीं। जिस पे से बीच वाला कहता है नहीं, हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तभी शिकिमोरी और यू बाहर निकलने लगते हैं। तभी शिकिमोरी बहुत ही डरावनी लुक में पीछे घूम कर देखती है और बाकी तीनों की फट जाती है और वो ज़ोर से गेट बंद करके चली जाती है। नेक्स्ट शॉट में हम देखते हैं कि वो दोनों कॉरिडोर में हैं और शिकिमोरी कहती है कि मैं शायद थोड़ी सी पेटी हूँ, जिस पे इजुमी कहता है कि वो ऐसा कभी नहीं सोचता, जिस पे शिकिमोरी कहती है कि मुझे नहीं लगता कि तुम्हें ये सोचने की ज़रूरत है कि थोड़ी देर पहले क्या हुआ था, जिस पे इजुमी कहता है कि क्या मतलब, जिस पे शिकिमोरी कहती है कि नहीं कुछ नहीं। जिसके बाद हम देखते हैं इजुमी को फिर से अपने मन में बड़बड़ाते हुए और वो कहता है मेरी गर्लफ्रेंड क्यूट है, बट अगर वो मेरी वजह से हर्ट होती है तो मुझे बुरा लगता है। नेक्स्ट शॉट में हम देखते हैं कि क्लास ख़त्म हो गई है और इजुमी अपने बुक समेट रहा होता है। तभी इनुजुका आता है और इजुमी से कहता है कि अब जो स्कूल ख़त्म हो गया है तो क्या तुम बाहर चल के कुछ करना चाहोगे, जिस पे इजुमी कहता है कि क्या तुम्हें आज कोई काम नहीं है इनुजुका, जिस पे वो बड़ी ही मुस्कान के चमकान के साथ कहता है कि आज उसे डे ऑफ मिला है और अपने स्कूल के न्यू ईयर की शुरुआत की सेलिब्रेशन के लिए वो कुछ अच्छा करना चाहता है। जिस पे इजुमी कहता है कि ठीक है फिर चलते हैं। और तभी इनुजुका खुश होकर कहता है कि तुम भले ही थोड़ी बोरिंग हो लेकिन तुम कुछ भी करने के लिए रेडी हो जाते हो। जिस पे इजुमी कहता है कि मैं सोच रहा था कि मुझे तुम्हारे साथ थोड़ा घूमना ही चाहिए। जिस पे इनुजुका कहता है वो अच्छा। उसके बाद इजुमी कहता है कि मैं जाके शिकिमोरी सान को बता देता हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि शिकिमोरी अपने दोनों दोस्त के साथ है और तभी इजुमी शिकिमोरी से कहता है कि वो इनुजुका के साथ घूमने जा रहा है। जिस पे नेको कहती है कि अच्छा तो तुम लोग भी कहीं घूमने जा रहे हो, फिर तो हम सबको एक साथ कहीं घूमने जाना चाहिए। जिस पे हाचिमित्सु कहती है शायद हम बेटर फ्रेंड्स बनने वाले हैं। तभी इजुमी पूछता है क्या ये तुम्हारे लिए ठीक है शिकिमोरी सान, जिस पे शिकिमोरी कहती है कि हाँ बिल्कुल ठीक है। जिसमें इजुमी कहता है कि ये काफ़ी मज़ेदार होगा। जिस पे शिकिमोरी कहती है कि हाँ तुम सही कह रहे हो। और फिर वो दोनों कॉरिडोर में आपस में ही फ्लर्ट करने लगते हैं और तभी नेको कहती है कि ये कितने क्यूट लग रहे हैं। तभी हाचिमित्सु कहती है कि भले ही हमें एक बिन बुलाया मेहमान मिल गया हो, जिस पे इनुजुका समझ जाता है कि वो उसको कह रही है। तभी वो कहता है कि वो सेम चीज़ उन दोनों को भी कह सकता है। उसके बाद हम देखते हैं कि वो सभी बॉलिंग करने जाते हैं और तभी इनुजुका कहता है कि हारने वाला हाईएस्ट स्कोर करने वाले को ट्रीट करेगा, जिस पे नेको कहती है कि हाँ फाइन बाय मी। और उन दोनों में काफ़ी अच्छी टक्कर होने लगती है, जिस पे हाचिमित्सु कहती है कि मैं ये नहीं कर रही। और तभी हम देखते हैं कि इजुमी शिकिमोरी से पूछता है कि क्या तुमने इससे पहले कभी बॉलिंग की थी, जिस पे शिकिमोरी कहती है कि हाँ दो या तीन बार। जिस पे इजुमी कहता है कि हाँ मेरा भी यही आंसर है। और तभी शिकी तभी हाचिमित्सु कहती है बेवकूफ़ मत बनो, तुम्हें ऐसा दिखाना होगा कि तुम्हें बॉलिंग नहीं आती और अपने बॉयफ्रेंड को सारी ग्लोरी कलेक्ट करने दो। जिस पे शिकिमोरी कहती है कि ऐसा करना तो ठीक नहीं होगा। तभी हाचिमित्सु कहती है कि गर्ल्स के लिए किसी चीज़ में बुरा होना उनके क्यूटनेस को ट्रांसलेट करता है। नेक्स्ट शॉट में हम देखते हैं कि इनुजुका कहता है कि चलो शुरू करते हैं और तभी वो सबसे पहले बॉलिंग करता है और तभी हम देखते हैं कि तीन बॉल छोड़कर सभी बॉल गिर जाती हैं, जिस पे वो चिढ़ने लगता है। उसके बाद नेको की बारी आती है और जब वो बॉलिंग करती है तो पांच बॉल छोड़कर सभी गिर जाते हैं। और तभी हम देखते हैं कि हाचिमित्सु की बारी आती है और वो बहुत ही धीरे धीरे चलते हुए आती है क्योंकि वो बॉल उसके लिए काफ़ी भारी थी और पूरा जोर लगा के वो फेंकती है, लेकिन फिर भी वो बॉल बहुत स्लो जा रही होती है और जैसे ही वो टारगेट से टकराती है सारे टारगेट गिर जाते हैं। और तभी हम देखते हैं शिकिमोरी कुछ सोचने लगती है, जिस पे इजुमी कहता है कि शिकिमोरी सान क्या हुआ, जिस पे शिकिमोरी कहती है कि नहीं कुछ नहीं, और वो अपने मन में सोचने लगती है क्यूटनेस का ट्राई करना ज़्यादा सही होगा या नहीं। और तभी इजुमी की बारी आती है और तभी शिकिमोरी कहती है कि जाओ तुम पहले हो। नेक्स्ट शॉट में हम देखते हैं कि इजुमी बॉलिंग करता है और जैसे वो बॉल फेंकता है तो सिर्फ एक टारगेट गिरता है। नेक्स्ट शॉट में जब वो बॉल फेंकता है तो दूसरी साइड से एक और टारगेट गिरता है और सब उसका मज़ा लेने लगते हैं। उसके बाद शिकिमोरी की चांस आती है और जब वो बॉल लेकर जा रही होती है तब नेको कहती है कि तुम्हें पता है ना क्या करना है, तुम्हें अपने बॉयफ्रेंड को ऐसा लगाना है कि तुम क्यूट हो। और तभी शिकिमोरी सोचती है कि वो इजुमी के मुंह से सुनना चाहती है कि वो क्यूट है। और जैसे ही वो बॉल फेंकने जाती है तभी इजुमी कहता है शिकिमोरी सान तुम ये कर सकती हो। इतने में ही शिकिमोरी का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है और वो जैसे ही बॉल फेंकती है तो हर बॉल में सारे टारगेट गिर जाती हैं और उसकी परफॉर्मेंस देखकर आसपास के सभी लोग वहाँ पे आ जाते हैं। और जैसे ही गेम ख़त्म होता है तो सभी लोग उसके लिए ताली बजा के अप्रिशिएशन दिखे, क्या तुम ठीक हो, कहीं तुम्हें चोट तो नहीं लगी? जिस पे इजुमी कहता है कि मैं ठीक हूँ तुम्हारी वजह से, जिस पे शिकिमोरी कहती है कि फिर ठीक है। और यहीं पे एपिसोड वन ख़त्म हो जाता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आई है तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।